अबुधाबी के मैदान में खेले गया IPL 2020 के 48 मैच में मुंबई इंडियन्स की टीम ने शांदार प्रदर्शन करते हुए रोयल चैलेंजर्स बैंग लोड को पांच विकेट से हरा दिया मुंबई के इस जीत के हीरोड है सूर्य कुमारी आदव जिनोंने अकेले दम पर मैच को RCB के हाथों से छीन लिया सूर्य कुमार ने 43 गेंदों में 89 रन बनाकर नौट आउट रहे मैच के दोरान RCB के कफ्तान विराट कोली सूर्य कुमारी आदव को स्लेजिंग करते हुए नजर आए दरसल ये घटना हुई जब मुंबई इंडियन्स की टीम बल्ले बाजी कर रही थी और सूर्य कुमारी आदव काफी अच्छी लाएमे नजर आ रहे थे पारी के 13 वे ओवर में खत्म होने के बाद विराट कोली के हाथ में गेंद थी और सूर्य कुमारी यादव की तरफ दौरते हुए आए उनको कुछ बोलते हुए भी दिखाई दिये लेकिन सूर्य कुमार ने उनकी बात को अंसूना कर दिया और क्रीज पर दूसरी तफ जाने के लिए आगे बढ़ गए सोशल मीडिया पर या वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है मुंबे इंडियन्स की टीम ने अपने बारहवे मैच में इस सीजन की आठवी जीत दर्ज करने के साथ ही प्ले आफ में अपना स्थान लगभग तैकर लिया है टीम को इस सीजन अभी दो मैच और खेलने हैं और इस समय टीम पॉइंट्स टेबल पर सबसे टॉप पर चल रही है RCB की टीम इस मैच से पहले बलेबाजी करते हुए 20 ओवर में 100 विकेट के नुकसान पड़े 164 रन बनाये थी चीन की तरफ से देवदर्च पडिकल ने 74 रनों की आतीशी पाड़ी खेली जवाब में मुंबई इंडियन्स ने 19.1 ओवर में इस लक्ष को आसानी से हासिल कर लिया